बड़ी खबर इस समय की जम्मू Kashmir से सामने आ रही है। यहाँ पर आपको बता दे चले कि Kashmir में जो है वो एक बड़ा आतंकवादी हमला हुआ है, जिसके नतीजे में एक Police Inspector जो है वो काफी ज्यादा गंभीर रूप से घायल हुआ है। इस बार आतंकवादियों ने जो है वो जम्मू Kashmir पुलिस के एक इंस्पेक्टर को जो है वो अपना निशाना बनाया है और जिसके नतीजे में हमारा ये जम्मू Kashmir पुलिस का इंस्पेक्टर जो है वो काफी ज्यादा गंभीर रूप से घायल हुआ है। जानकारी के मुताबिक जो डिटेल्स हमारे पास पहुंची हैं और Kashmir जोन पुलिस द्वारा जो ट्वीट करके जानकारियां जो है वो दी गई हैं, उसके मुताबिक आपको बता दे चलें कि Kashmir में जो है वो क्रिकेट खेल रहे एक जम्मू Kashmir पुलिस के इंस्पेक्टर को जो है वो श्रीनगर शहर में आतंकवादियों ने जो है वो गोली मार दी है और जिसमें बताया जा रहा है कि श्रीनगर की ईदगाह मस्जिद के पास आतंकवादियों द्वारा जो है वो ये गोलाबारी की गई है, जिसमें जम्मू Kashmir पुलिस का एक Police Inspector जो है वो गंभीर रूप से घायल हो गया है और घटना के बाद फिलहाल इस आ, Police Inspector को जो है वो अस्पताल में भर्ती कराया गया है ताकि इसकी जान को बचाया जा सके। Kashmir जोन पुलिस द्वारा ट्वीट की गई, आ, जो ट्वीट करके जो जानकारी दी गई है, आपको बताते चलें कि उसमें यह कहा गया है कि ये घटना जो है वो तब हुई जब इंस्पेक्टर मसरूर अहमद जो है वो, मसरूर अहमद वानी जो है वो ईदगाह मैदान में जो है वो वहां के लोकल्स लड़कों के साथ क्रिकेट खेल रहे थे, लेकिन ऐसे में बताया जा रहा है कि अपराध को अंजाम देने के लिए आतंकवादियों ने जो है वो पिस्तौल का इस, पिस्टल का जो है वो इस्तेमाल किया था। और वहीं आपको बता दे चलें कि Kashmir जोन पुलिस ने एक ये भी बताया है कि आतंकवादियों ने श्रीनगर के ईदगाह के पास इंस्पेक्टर मसरूर अहमद पर गोलाबारी की है, की है और उन्हें घायल कर दिया है और जिसके बाद उन्हें तुरंत इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया है। लेकिन ऐसे में जांच से पता चला है कि इस आतंकी अपराध में जो है वो पिस्टल का इस्तेमाल किया गया था और इलाके की घेराबंदी कर दी गई है। पूरे इलाके को मुहासरे में लेकर तलाशी कार्रवाई वहां पर जारी है और ढूंढने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार कौन वो आतंकवादी हैं जिनके हौसले अब इतने बुलंद हो चुके हैं कि हमारे पुलिस कर्मियों को जो है अब निशाना बनाया जा रहा है। आपको बताते चलें कि Police Inspector मसरूर अहमद वानी जो है वो काफी ज्यादा गंभीर रूप से घायल हैं और जिन्हें फिलहाल नजदीकी अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया है। लेकिन आ, बताया जा रहा है कि लश्कर समर्थित जो आतंकवादी संगठन है द रजिस्टर्ड फ्रंट टीआरएफ ने जो है वो हमले की जिम्मेदारी ली है और जिसके बाद इलाके को मुहासरे में लेकर तलाशी कार्रवाई जो है वो वहां की जो भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, चाहे वो हमारे जम्मू Kashmir पुलिस हो या फिर इसके अलावा इंडियन आर्मी हो, उन्होंने जो है वो इलाके को मुहासरे में लेकर तलाशी कार्रवाई जो है वो शुरू कर दी है। श्रीनगर से ये खबर है, यहाँ पर आतंकवादी हमले में जो है वो Police Inspector को गोली लगी है और टीआरएफ ने जो है वो इसकी जिम्मेदारी जो है वो ली है। जम्मू Kashmir पुलिस ने ये जानकारी दी है कि ईदगाह के पास आतंकवादियों ने जो है वो एक इंस्पेक्टर, पुलिस के इंस्पेक्टर मसरूर अहमद वानी पर जो है वो गोलाबारी की और उन्हें घायल कर दिया और उन्हें फिलहाल तुरंत इलाज के लिए जो है वो अस्पताल ले जाया गया है। लेकिन शुरुआती जांच से पता चला है कि इस टेरर अटैक में पिस्तल का, पिस्टल का जो है वो अटैक किया गया था और हमले के बाद इलाके की घेराबंदी कर दी गई है और मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे की जो भी कार्रवाई है वो जो है वो की जा रही है। माता रानी के आगे, वाहे गुरु के आगे, अल्लाह के आगे दुआ कीजिएगा कि आ, इंस्पेक्टर मसरूर अहमद वानी जी की जान को बचाया जाए। और वहीं आपको बताते चलें कि पुलिस जो है अब सीसीटीवी हंगालने में वहां पर लगी हुई है और सोर्सेज के माने तो पुलिसकर्मी उस वक्त जो है वो क्रिकेट खेल रहे थे, उस दौरान जो है वो आतंकवादियों ने जो है वो इन्हें अपना निशाना बनाया और जिसके बाद इस हमले की जिम्मेदारी जो है वो टीआरएफ लश्कर ने ली है। और अब फिलहाल पुलिस सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है और जगह जगह पर पता लगाने की कोशिश की जा रही है। इलाके में घेराबंदी करके तलाशी अभियान जारी है और इंस्पेक्टर को जो है फिलहाल नजदीकी अस्पताल में जो है वो अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया है और वहां पर उनका ट्रीटमेंट जो है वो किया जा रहा है। आप जनता अपने सुझाव जरूर दीजिएगा कि इस तरह के आतंकवादियों के खिलाफ अब किस तरह की कार्रवाई होनी की आ, होनी चाहिए ताकि जो लोग इस तरह से जम्मू कश्मीर का एक पीसफुल माहौल को खराब करने की कोशिश करते हैं उन्हें जो है वो सबक सिखाया जाए ताकि इस तरह की वारदातें जम्मू शहर में जो है वो देखने को ना मिले। जनता अपने सुझाव जरूर दीजिएगा। देखते रहें JAMMU TRIBUNE। जय हिंद, भारत।